ब्रेकिंग नीव जी हाँ दोस्तों कावड यात्रा 2020 भगवान सिपका प्रिये सावन माद 2020 आद्व सहयोग के साथ 6 जुलाई से शुरू भगवान सिपका प्रिये महिना सावन ये क्यों है इसके लिए आपको वीडियो को शुरू से एंड तक पूरा देखना होगा आपको पूरी जानकारी इस वीडियो में हम देंगे तो चलिए गाइट्स वीडियो को सुरू करते हैं इस चैनल के मात्यम से आपको काबर यात्रा 2020 और स्रावनी मेला और द्योपर से जुड़ी सारी जानकारी आपको मिलती रहेगी तो हमारे साथ जुड़े रहे और तो चलिए गाइट्स अब आपको देते हैं पूरी जानकारी इस बाद सावन माल 2020 में सोमबार का अध्व सयोग बढ़ रहा है छे जुड़ाई से सोमबार को सावन की सुरू रात होगी और तीन अगस्त सोमबार को ही इसका समापन होगा इस दवान पांच सोमबार पड़ेंगे बुड़ानात मंदर केव पंडित चंदरकांत जाने इवताया की सावन छे जुड़ाई से सुरू हो रहा है इसके बाद दूसरी सोमबारी 13, 23, 24, 27, 25 सोमबारी 3 अगस्त को है 3 अगस्त को सावन का समापन होगा इसी दिन पूर्णमा है और बहन अपने भायों की कलाई पर रक्षा सूत्र बानेंगे पिरता सुब्यानी के सुबा साड़े आठ बजे से रात रे आठ बजकर 20 मिर्ट तक बहन अपने भायों को राखी बान सकेंगे उन्होंने बताया कि सावन में पारश होने का भी सायोग है साथी करे बिरवेश आदि भी सुब होंगे इसी को लेकर जगनात मंतिर के पुजारी पंडित सौरभ कुमार मिसरा ने बताया कि इस बार सावन में 5 सुनबारी का विरत होगा जिसमें तीन किरसल पक्ष के वद दो सुखल पक्ष में होगा उन्होंने बताए कि धर्मेक समाज मान नताओं के अनुसार स्रापुनमा में भगवान सिर्की पूजा, महामिर्त्रिया जन, मंत्र जाव वह अभी सेव के आदी करने से प्राली की समी प्रकार के बादार रोग से मुख्ध हो जाते हैं इस साल करोना वाइरस में हमारे की बज़े से सिर्धालों की संख्या में आएगी कमी यूपी आदी जगों के सिर्धालों में काफी कमी आएगी अभी देवगर मंदिर भी नहीं खुला है इसलिए 30 जूम के बाद ही इस पर कुछ कहा जा सकता है मंदिर में लाइट की व्यवस्ता की जा रही है सिर्धालों के बीच दूरी बनाने के लिए गहरावा व्यवस्ता की जाई ही वुड़ान मंदिर के प्रवंदक बालमी की सिंग ने बताया कि धान में निया स्पोट की तरफ से सिर्धालों को दर्शन की अनुवती मिली है सावन को लेकर कोई निर्देश नहीं आया है मंदर को सेनिटाइजर कराने के साथ सिरदोर को सोसल डिस्टेजिंग के साथ ही मंदर में पिरवेज की अनुमती मिलेगी तो इससे जुड़ी जानकारी पाइने के लिए हमारी यूटूब चैनल अनल रोजगार को सब्सक्राब करके बैल आइकन को आल प्रेस जरू कर दे और इस चैनल पर आपको देवर सावी मिला हरदृ और केडार नात्स से ज्ड़ी सारी जानकारी आपको मिलती रहेंगी और इस वीडियू को चाह्जा ज़्यादा शीर घये ताकि जादा ज्यादा भक्तों को इसके जानकारी मिल सके और बै अपनी आस्था कर सके आफिए धी आपको बस यही जानकारी देरी थी आपको यह जानकारी पर काईसी लगी हमें कमेंट करके जरूरत दूत भी न की विणा फिर मिलते एक और ऐसी जानकारी वाली क्साथ तब तक अपना खेल रहें सौसत अब खालेटे करते रहें एजाद में टेक केर और गुडबाए